हेलो स्टूडेंट्स, मैं साधना नागल, PAHALWAN GURUDEEN महिला महाविद्यालय की इतिहास प्रवक्ता। मैं एक बार फिर इतिहास का एक नया वीडियो लेकर आई हूँ। मेरे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ ताकि आपको नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मैं इस वीडियो में आपको पानीपत का द्वितीय युद्ध और उसके परिणाम के बारे में बताऊंगी। पानीपत का द्वितीय युद्ध। पानीपत का द्वितीय युद्ध 5 नवंबर 1556 ईस्वी में लड़ा गया। यह युद्ध दिल्ली के अफगान शासक आदिल शाह सूरी के मंत्री हेमचंद्र विक्रमादित्य हेमू और अकबर की मुगल सेना के मध्य हुआ। हेमू यह युद्ध मुगल सेनापति बैराम खां की कूटनीतिक चाल से हार गया। आंख में एक तीर लग जाने से हेमू की सेना में भगदड़ मच गई और उसे हार का सामना करना पड़ा। अकबर तथा बैराम खां के नेतृत्व में मुगल सेनाएं सरहिंद से दिल्ली की ओर बढ़ीं। 5 नवंबर 1556 ईस्वी को दोनों सेनाओं का पानीपत के ऐतिहासिक मैदान में सामना हुआ। हेमू के पास 1 लाख सैनिक तथा 1500 हाथी थे, जबकि मुगल सैनिकों की संख्या 20,000 के लगभग थी। लड़ाई के आरंभ में हेमू के हाथियों ने शत्रुओं को कुचलना आरंभ कर दिया और उसके सैनिकों ने मुगलों को दाईं और बाईं ओर से घेर लिया। हेमू ने स्वयं बड़ी वीरता दिखाई। मुगलों ने भी अली कुली खां की आज्ञा अनुसार शत्रुओं पर बाण वर्षा की और थोड़ी संख्या में होते हुए भी शत्रुओं का बड़ी वीरता एवं साहस से मुकाबला किया। अंत में हेमू की आंख में एक तीर लग गया और वह बेहोश होकर हाथी से नीचे गिर पड़ा। इससे उसके सैनिकों में भगदड़ मच गई। इस प्रकार अकबर की विजय हुई। हेमू को बंदी बनाकर अकबर के सामने लाया गया। नवयुवक बादशाह की आज्ञा लेकर उसका वध कर दिया गया। इस युद्ध के परिणाम स्वरूप मुगलों ने दिल्ली और आगरा पर अधिकार कर लिया और भारत में मुगल साम्राज्य की पुनः स्थापना हो गई। पानीपत के द्वितीय युद्ध के परिणाम। भारतीय इतिहास में पानीपत का युद्ध बड़ा ही निर्णायक और महत्वशाली रहा है। इसके परिणाम निम्नवत हैं। हेमू की सैनिक शक्ति का अंत। हेमू ने अपने सैनिक गुणों के कारण हिंदू और अफगानों की विशाल सेना संगठित कर ली थी। हेमू की पराजय, पतन और वध के साथ-साथ उसकी बढ़ती हुई सैन्य शक्ति भी ध्वंस हो गई।
उसकी संगठित की गई सेना पूर्ण रूपेण तितर बितर हो गई। हिंदू राज्य की आकांक्षाओं का अंत। हेमू ने अपनी सत्ता और शक्ति में वृद्धि करके दिल्ली में हिंदू राज्य स्थापित कर लिया था। उसने अपना राज्याभिषेक किया और विक्रमादित्य की उपाधि धारण की। उसकी महत्वाकांक्षा विशाल हिंदू राज्य स्थापित करने की थी, परंतु उसकी पराजय और मृत्यु ने हिंदू राज्य की समस्त आकांक्षाओं को धूल धूसर कर दिया। अफगानों की प्रभुसत्ता और शक्ति का विनाश। पानीपत के युद्ध में अफगानों के अनेक शूरवीर सैनिक मारे गए, कई बंदी बना लिए गए और युद्ध की लूट में मुगल विजेताओं को 1500 हाथी प्राप्त हुए। इससे अब अफगानों की शक्ति को नष्ट करना सुगम हो गया। मुगलों को पर्याप्त युद्ध सामग्री तथा धन का प्राप्त होना। पानीपत के युद्ध में और उसके बाद मुगलों को परास्त हुए अफगानों की खूब युद्ध सामग्री, हाथी और धन प्राप्त हुआ। रणभूमि में से मुगलों को शत्रुओं के 1500 हाथी हाथ लगे तथा बहुमूल्य सामग्री प्राप्त हुई। हेमू की विधवा पत्नी का पीछा करने पर पीर मोहम्मद को उससे भी बहुत सा धन लूट में मिला। इस धन से अकबर को तत्काल आर्थिक लाभ हुआ। मुगल साम्राज्य की पुनः स्थापना और विस्तार। इस युद्ध के बाद दिल्ली और आगरा पर अकबर का अधिकार हो गया और यहाँ से शेष प्रदेशों की विजय सुगम हो गई। अकबर ने भारत में मुगल साम्राज्य की पुनः स्थापना की और धीरे धीरे अपनी विजयों से उसने मुगल साम्राज्य का विकास किया।